हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, ये आपके सामने ये उत्तर पुस्तिका है। इस उत्तर पुस्तिका पर आपको प्रश्नों को हल करके बताएंगे कि आप बोर्ड के एग्जाम में प्रश्नों को किस प्रकार से उत्तर पुस्तिका पर हल करेंगे। फ्रेंड्स, आज आप सभी के लिए महत्वपूर्ण दीर्घ उत्तरीय प्रश्न लिए हैं। ये प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम 2022, 2020, 2019 और 2018 में चार से पाँच बार रिपीट हो चुके हैं और आपको गारंटी देते हैं कि ये प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में 21 फरवरी को जो आज प्रश्न करवाएंगे, इन्हीं प्रश्नों में से आपके बोर्ड के एग्जाम में आएंगे। आपसे सिर्फ इतना निवेदन करते हैं कि आप वीडियो को सिर्फ अंत तक जरूर देखें, जिससे आपके बोर्ड के एग्जाम में यह प्रश्न पूछा जाता है तो आप आसानी से और किस प्रकार से लिखेंगे सभी इसमें आपका क्लियर हो जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, ये आपके सामने पहला प्रश्न है। यहाँ पे देखिए, आप देख सकते हैं सवाल आपके बोर्ड के एग्जाम में कितनी बार ये प्रश्न पूछा जा चुका है कि यदि द्विघात समीकरण पी एक्स स्क्वायर माइनस दो करोड़ में पाँच पी एक्स प्लस पंद्रह बराबर जीरो के दोनों मूल बराबर हैं तो पी का मान ज्ञात कीजिए। अब फ्रेंड्स देखिए, ये आपके उत्तर पुस्तिका है। उत्तर पुस्तिका पर इस सवाल को आप कैसे हल करेंगे, आपको पूरा एकदम डिटेल से बताते हैं। फ्रेंड्स देखिए, आपको पहले क्या करना है कि यहाँ पे प्रश्न एक है तो यहाँ पे पहले लिखिएगा, आप स्केच ले लीजिएगा या डॉट पेन या कोई भी पेन लेके ब्लैक में उससे हेडिंग डालिएगा। देखिए यहाँ पे लिखिए प्रश्नोत्तर संख्या, एकदम स्टेप बाय स्टेप देखिए प्रश्नोत्तर संख्या, ठीक। पहला रहेगा तो आप पहला दे दीजिएगा, अब पहला का क रहेगा तो पहला का क ऐसे करके आप इस प्रकार से खींच लीजिएगा, स्केल से खींच लीजिएगा, ठीक है, देखने में साफ सुथरा लगे। इसे खींचने के बाद अब देखिए फ्रेंड्स, आपको प्रश्न हल करना है। अब द्विघात समीकरण समीकरण को पहले लिख लीजिए, क्या है आपका पी एक्स स्क्वायर माइनस दो करोड़ी में पाँच पी एक्स प्लस पंद्रह बराबर जीरो है। इसमें p का मान ज्ञात करना है फ्रेंड्स। देखिए अब सवाल को आप लगाएंगे कैसे, p का मान ज्ञात करना है। अब क्या करेंगे फ्रेंड्स, आप लिखेंगे देखिए ए एक्स स्क्वायर, ठीक है, A x square plus B x plus C बराबर जीरो से लिखेंगे तुलना करने पर से तुलना करने पर तुलना करने पर जैसे बता रहे हैं फ्रेंड्स, यदि इसी प्रकार से आप बोर्ड के एग्जाम में कॉपी लिखते हैं तो आपका एक नंबर भी नहीं कटेगा। जब देखिए तुलना कर लिए, सिर्फ आपके पास दो पेन होना चाहिए, ब्लैक और ब्लू। देखिए ए का मान आ गया आपका पी, बी का मान आ गया यहाँ पे बी का मान, ठीक है, बी का मान आ गया आपका माइनस दो करोड़ में पाँच पी और सी का मान आ गया पंद्रह। अब यहाँ पे मूल देखिए कहाँ है ना, यहाँ पे देखिए मूल लिखेंगे, मूल बराबर है तो देखिए यहाँ पे लिखिए मूल, चूंकि यहाँ पे लिखिए देखिए चूंकि निशान है, मूल बराबर है, बराबर है।
ठीक, जब मूल बराबर है तो क्या होगा आपका, देखिए P square minus four A C बराबर हो जाएगा आपका जीरो। ठीक है, अब यहाँ पे मान रखिए, चलिए यहाँ पे बी स्क्वायर की जगह क्या है, बी की जगह पे है आपका माइनस दो, तो यहाँ पे लिखिए माइनस दो करड़ी में पाँच पी का whole square minus four A का मान कितना है, पी है, सी का मान कितना है, पंद्रह है और बराबर जीरो। अब इसी को हल करना है, आप इस प्रकार बराबर का चिन्ह देते रहिएगा। ठीक है, देखिए दो का स्क्वायर कितना, दो दूना के चार और चार पाँच बीस, यानी कि हो जाएगा बीस, यहाँ पे पी स्क्वायर हो जाएगा। देखिए पंद्रह चौक को साठ जीरो। अब बराबर का चिन्ह दीजिएगा, देखिए इसमें कॉमन कितना है, बीस पी कॉमन है, यहाँ पी माइनस कितना बचेगा, बीस तेईस साठ बराबर जीरो हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए क्या करेंगे आप, फिर बराबर का इस तरह चिन्ह दीजिएगा। देखिए अब बीस पी कोष्ट में पी माइनस तीन बराबर जीरो है, तो अब यहाँ पे क्या करेंगे कि बीस पी बराबर जीरो करेंगे तो पी बराबर क्या हो जाएगा, जीरो बटा के बीस होगा, बीस का भाग देंगे जीरो, तो एक पी का मान तो जीरो आया। ठीक है, एक पी का मान कितना आया फ्रेंड्स आपका, देखिए आप एक पी का मान आया आपका जीरो। ठीक, अब अगला स्टेप पे देखिए एक पी का मान आ गया जीरो, अगला क्या है आपका पी माइनस तीन बराबर जीरो है, तो यहाँ पे पी माइनस तीन बराबर जीरो दिखाइए, तो पी बराबर कितना हो जाएगा तीन। ठीक है, अब देखिए लास्ट में आप उत्तर कैसे लिखेंगे, लास्ट में आप उत्तर एकदम साफ सुथरा लिखेंगे फ्रेंड्स ना, तो आपके एक नंबर भी एग्जामिनर नहीं काटेगा। यहाँ पे लिखिएगा आंसर, आंसर लिख लीजिए या हिंदी में उत्तर लिखिएगा। ठीक है, यहाँ पे पी बराबर कितना है आपका जीरो और पी का मान आ गया आपका तीन, तो यही फ्रेंड्स क्या हो जाएगा आपका आंसर होगा। ठीक है, चलिए अगले सवाल को हल करके बताते हैं। ये दूसरे नंबर का सवाल है कि यदि ए अल्फा और बीटा समीकरण दो एक्स स्क्वायर माइनस तीन एक्स प्लस पाँच बराबर जीरो के मूल हो तो alpha square beta plus beta square alpha का मान ज्ञात कीजिए। अब देखिए इसको कैसे ज्ञात करेंगे आप, पहले आप इसका लिखिए, इस देखिए प्रश्नोत्तर लिखेंगे, इसे प्रश्नोत्तर नोत्तर संख्या दो। ठीक, यहाँ लिखने के बाद आप क्या करेंगे, इस समीकरण को लिख लीजिए। क्या है आपका, देखिए लिख लीजिए, यहीं से लिखिए। चलिए कितना है, दो एक्स स्क्वायर माइनस तीन एक्स प्लस पाँच बराबर जीरो। ठीक है, लिखने के बाद आप क्या करेंगे, दूसरे पेन का प्रयोग कीजिए। यहाँ पे देखिए कि इसका मूल हो तो इतना का मान यहाँ पे है आपका, क्या ज्ञात करना, देखिए इसको लिख लीजिए alpha square beta plus beta square alpha. इस सवाल को कैसे हल करेंगे, चलिए हल करके बताते हैं आपको। देखिए आप यही है कि जब द्विघात समीकरण रहेगा तो आपको हमेशा क्या करना पड़ेगा कि A x square plus B x plus C बराबर जीरो से तुलना करने पर लिखेंगे, से तुलना करने पर लिख लीजिए, करने पर जब तुलना करने पर लिखेंगे तो ए का मान कितना हो जाएगा, ए का मान होगा आपका दो, बी का मान हो जाएगा माइनस तीन, सी का मान हो जाएगा आपका पाँच। ठीक है, और फ्रेंड्स देखिए जो आपका इसका मान ज्ञात करने के लिए कहा है तो इसके बारे में समझ लीजिए क्या है। यहाँ पे अल्फा बीटा अल्फा बीटा दोनों में, तो यहाँ से अल्फा और बीटा कामा ले लीजिए पहले, तब समझ में आएगा कि हल क्या करना। देखिए अल्फा प्लस बीटा, ठीक, यानी alpha beta dot B alpha plus beta, यानी कि आपको अल्फा बीटा का पहले मान ज्ञात करना पड़ेगा। देखिए अल्फा बीटा का मतलब हुआ कि अल्फा प्लस बीटा का मतलब हुआ कि मूलों का योग। देखिए यहाँ पे लिखेंगे मूलों का योग, मूलों का योग का मतलब क्या होगा, अल्फा प्लस बीटा बराबर होता है माइनस बी बाई ए। ठीक, अब देखिए इतना करने के बाद आपको क्या करना है, बी का मान कितना दिया है, देखिए ये माइनस है कोष्ट में, बी का मान माइनस तीन है तो माइनस तीन रखिए, अपान ए का मान कितना है दो है तो दो कर लीजिए। अब इसको क्या कीजिएगा आप, या यहाँ पे लिख लीजिए, लिखिए यहीं पर, चलिए माइनस माइनस प्लस यानी तीन बटा के दो हो जाएगा, यानी मूलों का योग कितना है तीन बटा के दो आ गया। अब अगला स्टेप क्या करना है कि मूलों का गुणनफल, इसलिए कि अल्फा इंटू बीटा भी ज्ञात करना है तो मूलों का गुणनफल ज्ञात करेंगे आप। तो यहाँ पे लिखेंगे मूलों का गुणनफल, मूलों का गुणनफल, गुणनफल, ठीक, यहाँ पे है आपका अल्फा इंटू बीटा, और फार्मूला क्या होता है सी अपान ए होता है। ठीक, यहाँ पे सी का मान कितना दिया है, सी का मान पाँच है तो पाँच रखेंगे, ए का मान कितना है दो है तो दो, यानी कि अल्फा प्लस बीटा का मान तीन बटा दो हो गया, अल्फा इंटू बीटा का मान पाँच बटा के दो हो गया। अब आपको देखिए सवाल क्या है, सवाल दिया है आपका, देखिए सवाल क्या है कि alpha square beta plus beta square alpha, इसको आप लिख सकते हैं। ठीक, यहाँ पे देखिए पूरा सवाल, इसको आप लिख सकते हैं कि अल्फा बीटा कामा लिया है तो अल्फा बीटा कामा ले लीजिए, पहले अल्फा बीटा कामा लीजिए तो यहाँ पे हो जाएगा आपका अल्फा और ये बीटा होगा। ठीक है, अब यहाँ पे मान रख लीजिए, अल्फा इंटू बीटा का मान है पाँच बटा के दो, तो पाँच बटा के दो गुणा अल्फा प्लस बीटा का मान तीन बटा के दो, तो तीन बटा के दो। ठीक, अब गुणा कर लीजिए, जब गुणा करेंगे देखिए पाँच तीन पंद्रह होगा और दो दूना के चार, और यही फ्रेंड्स क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा। तो आप जब आंसर आएगा तो इसको ब्लैक पेन से इस तरह घेर दीजिएगा और यहाँ पे आप लिख लीजिएगा आंसर, चाहे हिंदी में उत्तर लिख लीजिएगा। ठीक है, तो फ्रेंड्स इस प्रकार से एकदम साफ सुथरा देखिए कितना साफ सुथरा लगा, इसी प्रकार से आपको एग्जाम में हल करना है। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपके सामने तीसरा नंबर का सवाल है कि द्विघात समीकरण ज्ञात कीजिए जिसके मूल तीन और एक बटा के तीन हो। तो यहाँ पे इसका नंबर डालिए, देखिए कैसे डालेंगे, प्रश्नोत्तर, प्रश्नोत्तर संख्या तीन, प्रश्नोत्तर संख्या तीन डाल लीजिए। अब डालने के बाद क्या करेंगे, देखिए यहाँ पे आपका मूल दिया है। मूल देने का मतलब है कि आपका अल्फा का मान दिया है, पहले यहाँ पे लिख लेते हैं क्या दिया है ना। यहाँ पे आपका मूल देने का मतलब ये हुआ कि अल्फा का मान दिया है, अल्फा का मान है आपका तीन और बीटा का मान क्या है आपका एक बटा के तीन। और यहाँ पे हिंदी में लिख सकते हैं मूल, ये क्या है आपका मूल है, ठीक है, सवाल में दिया भी एक मूल है। अब इससे कह रहा है कि द्विघात समीकरण ज्ञात करने के लिए कह रहा था। देखिए अब जब द्विघात समीकरण ज्ञात करना है ना, तो यहाँ पे लिखेंगे द्विघात समीकरण, द्विघात, द्विघात समीकरण, द्विघात समीकरण बराबर। अब फार्मूला लिख लीजिए, देखिए क्या होता है, यक्स माइनस अल्फा कोष्ट में यक्स माइनस बीटा, ठीक है। अब यहाँ पे मान रख लीजिए, देखिए समीकरण तो समीकरण के इस तरह जीरो के बराबर दिखा लीजिए। अब यहाँ पे मान रखिए, देखिए कोष्ट में यक्स का मान कितना है, यक्स रहने दीजिए, माइनस अल्फा का मान तीन है तो तीन रख लीजिए। अगले कोष्टक में यक्स का मान कितना है रहने दीजिए, यक्स बीटा की जगह पे एक बटा के तीन है और बराबर जीरो, समीकरण हमेशा जीरो के बराबर होगा। अब इसी को हल करना है आपको, देखिए कैसे हल करेंगे, थोड़ा सा एक लाइन छोड़ लीजिए। देखिए आप गुणा करें, यक्स के यक्स में करेंगे तो यक्स स्क्वायर हो जाएगा, यक्स का इसका करेंगे तो माइनस यक्स बटा के तीन हो जाएगा, इसका इसमें करेंगे तो माइनस तीन यक्स हो जाएगा, माइनस तीन का तीन में करेंगे तो कितना माइनस माइनस प्लस, और तीन का इसमें करेंगे तीन से तीन कट जाएगा तो बचेगा एक हो जाएगा, बराबर जीरो हो जाएगा। इसको हल कीजिए, देखिए यक्स स्क्वायर माइनस कितना हो जाएगा, देखिए एलसीएम निकालेंगे तो कितना होगा, देखिए एलसीएम जब निकालेंगे यहाँ पे देख लीजिए तीन होगा, तो ये हो जाएगा तीन एक्स स्क्वायर माइनस तितली के नाइन एक्स हो जाएगा प्लस तीन कयम तीन और बराबर जीरो हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स क्या कर सकते हैं, यहाँ से आप कर देखेंगे हल करेंगे इसको तो कितना हो जाएगा तीन यक्स स्क्वायर, यहाँ पे आपका होगा माइनस नौ यक्स प्लस तीन बराबर, और तीन का जीरो में करेंगे तो जीरो हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ से देखिए फ्रेंड्स कॉमन मिला, यदि कॉमन लेना चाहते हैं तो कॉमन लेके भाग दे दीजिएगा इधर, ठीक है। देखिए कॉमन मिला है तो कॉमन ले लीजिए, तो यहाँ पर हो जाएगा यक्स स्क्वायर माइनस तीन यक्स प्लस एक बराबर जीरो। जब तीन को इधर पक्षांतर करेंगे तो क्या हो जाएगा, यक्स स्क्वायर माइनस तीन यक्स प्लस वन बराबर जीरो बटा के तीन होगा इधर आने के बाद। यहाँ से हो जाएगा यक्स स्क्वायर माइनस तीन यक्स प्लस वन बराबर जीरो। और देखिए लास्ट में जब ये द्विघात समीकरण आ रहा है तो क्या करना है आपको, इस तरह काला पेन से इस तरह घेर दीजिएगा और इधर लिख दीजिएगा हिंदी में द्विघात समीकरण, द्विघात समीकरण।
ठीक है, इसी प्रकार से एकदम साफ सुथरा लिखना है फ्रेंड्स। ठीक है, देख लीजिए आप कॉपी देख सकते हैं, यदि एग्जामिनर देखेगा तो खुश होकर पूरा का पूरा नंबर देगा, एक नंबर भी नहीं काटेगा। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। चार नंबर का सवाल है कि निम्नलिखित समीकरण को हल कीजिए। सवाल है यक्स माइनस दो अपान यक्स प्लस दो प्लस तीन कोष्ठ में यक्स प्लस दो अपान यक्स माइनस दो माइनस चार बराबर जीरो, यक्स इज नॉट दो कामा माइनस दो। तो इससे आपको नहीं मतलब, यहाँ पर कहने का मतलब यह है कि यक्स का मान आपको दो या माइनस दो कभी नहीं लेना है। देखिए फ्रेंड्स, इस सवाल को आप कॉपी पे कैसे हल करेंगे, तो पहले आप प्रश्नोत्तर संख्या इस तरह लिखिए। देखिए कैसे लिखना है आपको, लिखना है प्रश्नोत्तर संख्या, ठीक है, प्रश्नोत्तर संख्या चार। ठीक, अब इस सवाल को यहाँ पे उतार लीजिए। देखिए क्या है सवाल, चलिए उतारते हैं। यहाँ पे देखिए पहले सवाल पूरा आपको दिखाते हैं, फिर इसके बाद सवाल को लगाते हैं। देखिए यक्स कितना है आपका, यक्स माइनस दो अपान यक्स प्लस दो प्लस, देखिए कोष्टक में है तो कोष्टक बना लीजिए, यहाँ पे तीन है तो तीन लिख लीजिए। अगले कोष्टक में क्या है, यक्स प्लस दो अपान यक्स माइनस दो कोष्ट बंद माइनस चार बराबर जीरो। अब देखिए इस सवाल को पूरा कैसे हल करेंगे, अब हल करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जब ध्यान देंगे कि यक्स माइनस दो अपान यक्स प्लस दो है तो प्लस तीन है तो यक्स प्लस दो अपान यक्स माइनस दो, तो यहाँ पे मानेंगे आप। देखिए मानना है तो आप ब्लैक पेन के यूज कीजिए, यहाँ पे लिखिए माना, माना, ठीक है। जब मानेंगे तो कैसे लिखेंगे इसको, यक्स माइनस दो अपान यक्स प्लस दो बराबर क्या मानेंगे आप, वाई, ठीक है। और फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए यक्स माइनस दो अपन यक्स प्लस दो है तो इसको आप यदि पलट देंगे, यानी कि देखिए अब ये तो मान लिया इतना, अब इसको पलट के लिखना होगा तो यक्स प्लस दो अपान यक्स माइनस दो लिखेंगे तो इसको कितना लिखेंगे, एक बटा के वाई लिख सकते हैं। क्यों कि इसको पलट देखिए यक्स माइनस दो अपन यक्स प्लस दो बराबर वाई माने हैं, तो आप इसको क्या करें कि इसी को भिन्न को पलट देंगे तो ये भी तो पलट जाएगा, यानी कि यक्स प्लस दो अपन यक्स माइनस दो जहाँ पे रहेगा वहाँ पे आपको एक बटा के वाई लिखना है। अब देखिए फ्रेंड्स सवाल जो है इसको हल करते हैं। देखिए सवाल में क्या है, यक्स माइनस दो यक्स प्लस दो क्या माने वाई, तो यहाँ पर रखिए आप वाई, ठीक है, प्लस, और देखिए फिर इसके बाद क्या करना है, यहाँ पे तीन है, तीन कर लीजिए, ठीक है, गुणा यक्स प्लस, देखिए यक्स प्लस दो अपन यक्स माइनस दो के जगह आप कितना लिखेंगे, एक बटा के वाई माइनस चार बराबर क्या हो जाएगा आपका जीरो। देखिए अब हल कीजिए, देखिए स्टेप बाय स्टेप सीखिए फ्रेंड्स। अब क्या करना है कि देखिए y प्लस ये कितना हो जाएगा तीन बटा के y माइनस चार बराबर जीरो। आपको भिन्न का जोड़ घटाना आता होगा। देखिए y का y में करेंगे तो y स्क्वायर हो जाएगा प्लस तीन और माइनस y का चार में करेंगे चार y अपान कितना हो जाएगा y बराबर जीरो, ठीक है। अब फ्रेंड्स देखिए क्या करेंगे आप कि y का जीरो में गुणा कर लीजिए तो कितना बचेगा y स्क्वायर प्लस तीन माइनस चार वाई बराबर y का जब जीरो में करेंगे तो जीरो हो जाएगा, तिरिया गुणा, ठीक है। अब थोड़ा इसको लिख लेते हैं, देखिए कैसे लिखेंगे, वाई स्क्वायर माइनस चार वाई प्लस तीन बराबर जीरो। अब इसको देखिए द्विघात समीकरण हो गया। अब इसको हल करते हैं द्विघात के नियम से। देखिए कैसे हल करेंगे आप, क्या करना है आपको कि पहले इसका उठा के यहाँ पे गुणा कीजिए तो कितना हो जाएगा तीन। अब तीन को ऐसे दो बराबर भाग में बांटिए, जिसका गुणा करें तीन है, जोड़ने घटाने में कितना है चार। देखिए तीन का एक में करेंगे तीन एक तीन, तीन में एक जोड़ेंगे चार हो जाएगा। अब देखिए इसको लिखिए, देखिए वाई स्क्वायर माइनस कितना हो जाएगा तीन प्लस एक वाई प्लस तीन बराबर जीरो। देखिए तीन का एक में गुणा करेंगे तीन होगा, तीन एक चार हो जाएगा। अभी विस्तार कर लीजिए कैसे लिखेंगे, वाई स्क्वायर माइनस तीन का वाई में करेंगे तीन वाई, या कोष्टक पर माइनस का चिन्ह अंदर का चिन्ह बदल देंगे तो एक का वाई में करेंगे तो वाई हो जाएगा प्लस तीन बराबर जीरो, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स इतना कर लिए। अब क्या करेंगे कि आप देखिए अब यहाँ पे ये आपका पेज भर गया तो आप इस तरह पेज प्लाटिएगा, ठीक है। चलिए पेज प्लाट लेते हैं, इसको लिख लेते हैं, पेज प्लाट लीजिए इस तरह। देखिए यहाँ पे लिख लीजिए कितना लिखा है, देखिए यक्स स्क्वायर यहाँ पे है, ठीक है। यहाँ पे वाई स्क्वायर देखिए क्या है आपका, लिख लेते हैं वाई स्क्वायर माइनस तीन वाई माइनस वाई और कितना है प्लस तीन बराबर जीरो, प्लस तीन बराबर जीरो। इसको गुणनखंड कर लीजिए। चलिए गुणनखंड करते हैं। देखिए यहाँ बराबर का चिन्ह दीजिए, इसमें से वाई का मान तो वाई लीजिए तो वाई माइनस तीन होगा, यहाँ माइनस एक है तो वाई माइनस तीन हो जाएगा बराबर जीरो। देखिए ये कितना हो जाएगा वाई माइनस तीन होगा और वाई माइनस वन हो जाएगा, ये गुणनखंड हो गया, ठीक है। अब फ्रेंड्स आपको करना क्या है, अब जो माने हैं मान वही मान यहाँ पर रख दीजिए आप, ठीक है। देखिए पहले ये देखिए कि y माइनस तीन बराबर क्या हो जाएगा आपका जीरो के बराबर होगा, तो y बराबर क्या हो जाएगा आपका तीन होगा, ठीक है। एक मान तो ये मिलेगा y के रूप में, फिर एक y माइनस एक बराबर जीरो है तो y बराबर क्या हो जाएगा आपका एक मान होगा, ठीक। अब देखिए फ्रेंड्स आपको क्या करना है कि यहाँ पे देखिए अब y बराबर कितना आया है आपका, Y बराबर तीन आया है। Y को आप माने क्या है, यहाँ पे सवाल में देख लीजिए कि y को आप क्या माने हैं। जब देखेंगे तो y को माने हैं आप x माइनस दो बटा के x प्लस दो, जहाँ पे y है तो वहाँ पे इतना रखना पड़ेगा आपको। चलिए रखते हैं, तो कितना माने थे अब जो माने हैं उसको देख के आप रख लीजिए। यहाँ पे रखेंगे तो यहाँ पे रखेंगे यक्स माइनस दो बटा के यक्स प्लस दो बराबर तीन, इसलिए कि आपको यक्स का मान ज्ञात करना है। तिरिया गुणा कीजिए, देखिए यक्स माइनस दो देखिए तीन का इसमें करेंगे तीन एक्स, तीन का दो में करेंगे तीन दूना का छः हो जाएगा। अब क्या करेंगे यक्स वाला, देखिए यक्स से इसको इधर लाइए तो माइनस तीन यक्स हो जाएगा, ये छः है इसको इधर करेंगे तो प्लस कितना हो जाएगा दो हो जाएगा। यहाँ से घटाए तीन में से दो जाएगा तो कितना, तीन में से यक्स घटाएंगे तो माइनस दो यक्स हो जाएगा, ये छः दो आठ हो जाएगा। देखिए यक्स बराबर कितना हो जाएगा आठ बटा के माइनस दो, तो यक्स बराबर कितना हो जाएगा भाग देंगे तो माइनस चार हो जाएगा। देखिए दो एक दो, दो चौको आठ तो माइनस चार, तो यक्स का मान कितना आया एक, यक्स का एक मान आया कि माइनस चार आया। ठीक, अब देखिए अगला जो मान है उसको देखिए आप, यहाँ पे क्या मान है, कितना आया y का मान एक, तो यहाँ y बराबर एक, ठीक है, y का मान कितना है रखिए, y का मान है यक्स माइनस दो अपान यक्स प्लस दो बराबर तीन। अब इसको हल कीजिए, देखिए यक्स माइनस दो, तीन का गुणा करेंगे तीन एक्स प्लस तीन दूना के छः, पक्षांतर कर लीजिए यक्स इस सॉरी दोस्तों यहाँ पे कितना एक है ना, तो यहाँ पे एक लेना पड़ेगा, ठीक है एक। अब गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा, यहाँ पे सिर्फ एक्स हो जाएगा और यहाँ पे दो रहेगा, ठीक है, थोड़ा सा देख लीजिए मिस्टेक हो गया है लिखने में। यहाँ पे यक्स है और यहाँ पे यक्स पर, अब क्या करें पक्षांतर कर लीजिए, यक्स को इधर लाएंगे तो माइनस एक्स हो जाएगा और ये दो है तो इधर करेंगे तो प्लस दो हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए यक्स यक्स कितना हो जाएगा, यक्स में से यक्स गए जीरो, यानी कि यहाँ पे कोई मान आपको मिलेगा नहीं, यहाँ पे कोई इससे मान नहीं मिलेगा, तो आपका आंसर क्या होगा यक्स बराबर माइनस चार, यही आपका आंसर हो जाएगा और यही उत्तर होगा, ठीक है। यक्स बराबर कितना मान आएगा आपका, यक्स बराबर माइनस चार आएगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से सवाल लगाना था। अब चलिए एक सवाल और लगाते हैं, ठीक है। आपके सामने पांचवा नंबर का सवाल है कि दो संख्याओं का अंतर दो है तथा उनके वर्गों का योग चौंतीस है, तो संख्या ज्ञात कीजिए, ठीक है। इस प्रकार के प्रश्न बहुत ज़्यादा पूछता है। देखिए इसको कैसे लिखें, वही प्रश्नोत्तर संख्या लिखिए यहाँ पे, प्रश्नोत्तर संख्या, ठीक है, स्पष्ट रूप से लिखिए प्रश्नोत्तर संख्या कौन सा है आपका, पाँच है तो पाँच लिख लीजिए। अब इसके बाद अब यहाँ पे क्या करेंगे फ्रेंड्स, एक लाइन छोड़ के यहाँ पे मानिए, मान लीजिए माना। अब यहाँ दो संख्या दिया है ना, तो यहाँ पे एक संख्या मान लीजिए, माना पहली संख्या क्या है आपका, पहली संख्या, पहली संख्या आपका यक्स हो जाएगा, ठीक है। और दूसरी संख्या क्या हो जाएगा, देखिए आप दूसरी, दूसरी संख्या। अब फ्रेंड्स यहाँ पे ध्यान दीजिए, यदि यहाँ पे अंतर कहेगा तो आपको क्या करना है, जो पहली संख्या मिलेगा इसमें जोड़ दीजिएगा, यक्स प्लस दो हो जाएगा दूसरी संख्या। लेकिन यहीं पे फ्रेंड्स कहता ना कि यहाँ पे इसका योग कहता तो दो माइनस एक्स कर लेते हैं, इतना मानने बस ध्यान दीजिएगा, ठीक है। यदि अंतर कहता है तो यक्स जो पहली संख्या उसमें जो अंतर रहेगा उसको जोड़ देंगे तो दूसरी संख्या हो जाएगा। यदि यहाँ पे योग कहता है ना कि दो संख्याओं का योग देगा आपका, तो वहाँ पे क्या करेंगे, जो यक्स माने पहली संख्या तो यहाँ पे योग में से इस पहली संख्या को घटा देंगे तो दूसरी संख्या हो जाएगी। इस चीज़ को ध्यान देना। अब चलिए सवाल लगाते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर कह रहा है उनके वर्गों का योग कितना दिया है, चौंतीस दिया है।
यहाँ पे लिखिए प्रश्नानुसार, ठीक है, यहाँ पे लिख लीजिए प्रश्नानुसार। अब देखिए जब जैसे ही प्रश्नानुसार लिखेंगे, लिखने के बाद अब देखिए यहाँ कहा है ना कि तथा उनके वर्गों का योग चौंतीस, तो उनके वर्गों के यानी पहली संख्या का वर्ग और दूसरी संख्या का वर्ग कितना दिया, चौंतीस के बराबर दिया है। तो यहाँ पे कीजिए कि यक्स का स्क्वायर प्लस यक्स प्लस दो का होल स्क्वायर बराबर कितना है, चौंतीस है, तो चौंतीस लिख लीजिए। अब फ्रेंड्स देखिए क्या करना है, ये यक्स स्क्वायर है प्लस ए प्लस बी का होल स्क्वायर का फार्मूला, यानी कि आप लिखिए यक्स स्क्वायर प्लस दो का square plus two A B, two A, A की जगह पे यक्स, बी की जगह दो बराबर कितना है, चौंतीस है। अब फ्रेंड्स देखिए क्या करना है आपको, अब इस तरह आप काला पेन उठाइएगा, यहाँ पे कोष्टक में लिख लीजिएगा चूंकि जो फार्मूला जब प्रयोग कीजिएगा उस फार्मूला को जरूर लिखिएगा। तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर का फार्मूला लिख लीजिए बराबर, देखिए क्या होगा, A square plus B square plus two A B, two A B, ये फार्मूला यूज हुआ। तो इस तरह कोष्टक में बगल में लिख लीजिएगा जरूर से। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे यक्स स्क्वायर यक्स स्क्वायर कितना हो जाएगा, दो एक्स स्क्वायर हो जाएगा, दो का स्क्वायर कितना होगा, चार होगा, यहाँ पे दो दूना के चार एक्स बराबर कितना हो जाएगा, चौंतीस हो जाएगा। अब देखिए फ्रेंड्स इसमें आपका दो कॉमन है तो दो कॉमन ले लीजिए, दो कॉमन लेंगे तो यक्स स्क्वायर प्लस ये दो हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा, दो एक्स हो जाएगा, और यहाँ पे कितना हो जाएगा, चौंतीस हो जाएगा। अब देखिए फ्रेंड्स दो का पक्षांतर करेंगे तो यक्स स्क्वायर, दो यक्स को पहले लिख लीजिए, दो यक्स और प्लस दो बराबर कितना हो जाएगा, चौंतीस बटा के दो कर लीजिए। ठीक, देखिए यक्स स्क्वायर प्लस दो एक्स प्लस दो भाग देंगे तो सत्रह हो जाएगा, ठीक है, दो एकम सत्रह बार में कट जाएगा। ठीक है, अब देखिए फ्रेंड्स अगला स्टेप में क्या करना है कि इस अंक को इधर लाइए, यक्स स्क्वायर प्लस दो एक्स प्लस दो माइनस सत्रह बराबर जीरो। यहाँ पे देखिए यक्स स्क्वायर प्लस दो एक्स, अब यहाँ घटेगा तो माइनस पंद्रह हो जाएगा। अब देखिए क्या करना है, इसका गुणनखंड करना है फ्रेंड्स। तभी गुणनखंड करना आपको बताएं कैसे बताएं। देखिए क्या करना है कि पंद्रह के यक्स स्क्वायर में गुणा करेंगे तो पंद्रह आएगा। अब यहाँ पे दो ऐसी संख्या आपको सोचना है कि जिसका गुणा करें तो आपका पंद्रह आए और जोड़ने घटाने पर कितना है, दो आए। तो यहाँ पे आपका पाँच और तीन ले लीजिए। देखिए पाँच ते पंद्रह और पाँच में से तीन घटाएंगे तो दो हो जाएगा। ठीक है, पाँच तीन, इस तरह बगल में दिखा सकते हैं। बगल में देखिए आप क्या करना है आपको, यहाँ पे लिखिएगा यक्स स्क्वायर प्लस यहाँ पे लिखिएगा पाँच माइनस तीन यक्स माइनस पंद्रह बराबर जीरो। अब देखिए फ्रेंड्स क्या करना है, यक्स स्क्वायर पाँच के यक्स में करेंगे पाँच यक्स माइनस तीन यक्स माइनस पंद्रह बराबर जीरो कर लीजिए। यहाँ से यक्स कामन है तो यक्स कामन लीजिए तो यक्स प्लस पाँच हो जाएगा। यहाँ से तीन कामन है माइनस तो यहाँ से यक्स प्लस पाँच हो जाएगा और बराबर जीरो हो जाएगा। यहाँ से यक्स प्लस पाँच कामन है तो यक्स प्लस पाँच कामन लीजिएगा और यक्स माइनस तीन बराबर जीरो। अब देखिए फ्रेंड्स क्या है कि यक्स प्लस पाँच बराबर जीरो रखिएगा तो यक्स का मान क्या हो जाएगा आपका, एक पाँच आएगा। अब यहाँ पे देखिए यक्स माइनस तीन बराबर जीरो है तो यक्स का मान कितना हो जाएगा आपका, तीन हो जाएगा। तो जब आप आंसर लाइएगा तो फ्रेंड्स इस तरह इसको कोष्टक में जरूर इस तरह कर लीजिएगा, ठीक है, इस तरह कोष्टक में। अब देखिए फ्रेंड्स जो आप माने हैं यहाँ पे क्या माने हैं, पहली संख्या माने दूसरी संख्या, तो यक्स बराबर पाँच आया। अब देखिए इसको आंसर में लिखना रहेगा तो कैसे लिखेंगे। अब देखिए फ्रेंड्स यहीं पे आपको समझा देते हैं, देखिए आपको, ठीक है, दूसरे पेज पे ना लिख के यहीं पे समझा देते हैं आपको, ठीक। तो आप दूसरे पेज पे लिखिएगा, ठीक है फ्रेंड्स, आपको यहीं पे समझाते हैं। यहाँ पे पहली संख्या माने तो यहाँ पे हो जाएगा आपको पहली संख्या, मतलब आंसर देखिए कैसे लिखा, पहली संख्या क्या है आपका, यक्स माने और यक्स बराबर पाँच या तीन हो सकते हैं, दोनों में से कोई एक हो सकता है पहली संख्या, ठीक है। तो दूसरी संख्या क्या हो सकता है आपका, दूसरी संख्या क्या माने है, यक्स प्लस दो, तो यक्स प्लस दो लिखिएगा। यक्स का मान यदि पाँच लेंगे तो पाँच प्लस दो बराबर कितना हो जाएगा, सात हो जाएगा। यदि यक्स बराबर कितना लेंगे तीन, तो तीन दो पाँच हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो देखिए यदि यक्स का मान पहली संख्या पाँच रहेगा तो दूसरी संख्या पाँच दो सात हो जाएगा। यदि पहली संख्या तीन लेंगे तो दूसरी संख्या तीन दो पाँच हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप आंसर को दिखाना है, ठीक है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।